जो हम बात करें, that is of cellular telephone system, जो हम अगली presentation से एक नया chapter को शुरुबात करें हैं, उसमें सबसे ज़्यादा काम आएगा, ठीक है, so basically cellular telephone system को PCS भी बोल लेते हैं, cellular telephone system को PCS भी बोल लेते हैं, इसका main जो principle है, that is frequency को reuse करना, main principle जो है, that is frequency को reuse करना, basic principle इसका, ठीक है, basic principle, cellular telephone system two way communication provide करता है, with regional and national coverage, कहने का मतलब है कि मैं इदर से phone कर रहा हूं, मेरा दोसरी जगह से phone कर रहा है, within the same area, मतलब मैं दिली में हूँ, दिली के एक कोने में में मेरा दूसरा friend दूसरे कोने में है, that is regional coverage, national coverage में दिली में में पंजाब कोने कर रहा हूं, that is national coverage, ठीक है, the coverage area of cellular system is divided into non-overlapping cell, मतलब अगर यह दिली स्टेट है न, दिली है, तो दिली में भी अलग-अलग cells होंगे, cells की होते है, जहां हमारा एक base station होता है, सिर्फ एक टावर हो, simple, देशी बाशा में याद रुखो न, कि जहां एक टावर है, जैसी दो टावर आगे मतलब इस टावर का एक अलग cell है, एक अलग area जहां यह अपनी coverage पहुंचाता है, ठीक है, हर cell में एक base station होगा, उससे ज्यादा base station नहीं होगे, ठीक है, so coverage area of cellular system is divided into non-overlapping cell, non-overlapping cell से कोई overlap नहीं हो रहा है इदूसरे पर, ठीक है, and हर cell को कोई channel assign हुआ होता है, हर cell को कोई channel assign हुआ होता है, अब यह work कैसे करता है, उसकी बात करती है, ठीक है, अब यह work कैसे करता है, उसकी बात करती है, ठीक है, so होता क्या, the operation within a cell is controlled by base station, हर cell में जितने भी operation है, जितने phone हम करेंगे, वो मेरे इस cell के अंदर एक base station होगा, एक tower होगा, जो मेरे phone के साथ connect होगा, हना, मैं यहा हूँ, तो मैं इस के साथ, इस tower के साथ connect हो, अगर इधर हूँ, तो इस वारे tower के साथ connect हो, हना, ठीक है, the operation within a cell is controlled by base station, which consists of several transmitter and receiver, हर base station में बहुत सारे transmitters होते हैं and receivers, होते हैं, obvious ही बात है, जितने mobiles, उतने transmitter and receivers, जिसे हम mobile को connect रख सकें, these are connected to high speed dedicated communication link and हर base station किसे connect होता है, MSC से connect होता है, हर base station, हर base station हमारा किसे connect होता है, MSC से connect होता है, हर base station हमारा इस MSC से connect होता है, ठीक है, तो यह हम connect कर देते हैं, यह connect हो गया, यह कनेक्ट हो गया हर बेस्टेशन हमारा इस MSC से कनेक्ट है इस MSC से कनेक्ट हर बेस्टेशन अपने कर दिया ठीक है इतना समझा गया अब यह MSC फर्दर किससे कनेक्ट हुई है यह MSC फर्दर हमने किससे connect किया, PSTN से connect कर रखी है, ठीक है, तो आगे वही लिखा इसने, कि this are connected to high speed dedicated communication link to MSC, which coordinates the activity of all BS, जो हर BS, हर BS station की activity को coordinate कौन करता है, MSC, ठीक है, in limited region and provide connection to other fixed networks, जो further provide करती connection to other fixed networks, मतलब, मैं अपने इस phone, इस दिर मैं हूँ और इदर मैं अपने phone से telephone वालों को call भी कर सकता हूँ, क्यों, क्योंकि यह MSC ने telephone के साथ भी connect है, यह MSC हमारी telephone के साथ भी connect है, I hope सब के इतना तो समझ आया ही होगा, इतनी उमीद कर सकते हैं कि सब को इतना समझाए है, अगर इतनी उमीद कर सकें तो बाध बऩ़ी है, नहीं कर सकते तो कुछ भी नहीं खर सकते हैं, मतलब हम नहीं कुछ कर सकते हैं, जिससे यहां को क्या ही करेंगे कि, हाना, So I hope सब को इतनी बात समझा भी हो, ठीक है, Cellular Telephone System के कुछ examples हैं, जिसके हम बात करेंगे, जैसे example है GSM, AMPS, DEMPS, IS95, सिर्फ example यात्रफ को, इनके बारे में देखना हो था, आप नूर्स से देख सकते, क्योंकि 4-4 पॉइंट से, 2-3-3 पॉइंट से, जो आपको याद करने, इसमें मैं खुछ नहीं कर साथ कि, यो रटने पड़ेंगे, हना, आप लोंको फिलाल रटने पड़ेंगे, क्योंकि उसका कोई concept ही तो नहीं है, यह नहीं कि उसको मैं explain करूँ, ठीक है, PCS है, अब इसको एक summary करते है, Cellular telephone system PCS है, basic principle frequency reuse है, two-way communication provide करते हैं, and cell overlapping नहीं होते हैं, non-overlapping cells होते हैं, हर cell का base station MSC से connect होता है, MSC further PSTN से connect होता है, ठीक है, अच्छा मैंने के बोला frequency reuse करता है, कहने का मतलब है, हर cell को एक channel alert है, मानलो इदर मेरी कोई frequency चल रही है, तो यह आसपास वाले जो इसके touch हो रहे हैं, जो इससे cell touch हो रहे हैं, इसमें हम वो frequency नहीं use कर सकते हैं, जो neighboring cell से उसमें यह frequency नहीं use कर सकते हैं, जो इसके पास है, मानलो one number frequency है, तो मैं इन में तीनो में किसी के पास one नहीं use कर सकता हैं, लेकिन इनके neighbors में मैं one use कर सकता हूं, क्योंकि इनके neighbors में use कर सकता हैं, इसका neighbor नहीं है, इस वाले का neighbor यह नहीं है, इस वाले का निपर सिर्फ यह है हाना नेबरिंग में नहीं कर सकते हैं लेकिन साइड़ वालों में फ्रिक्वेंसी को रीउज जो है हम कर सकते है ठीक है एक और बात सेल पर्टिकुलर क्लस्टर किसे कहेंगे कम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट सेल इस पूरे को हम क्लस्टर कहेंगे दिफ्टर खिक्वें अब ट्रिक बटिकुलर को हम सेल केंगे थिकर इस खुल्स्टर आफूब सब को इतना समझ आया होगा ठीक है सू आफ वास टेस्टर्टाशन थेंग यू